बच्चों, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं classification of the magnetic material. ठीक है, इससे पहले वाली वीडियो के अंदर हम लोगों ने कुछ बेसिक टर्म्स या डेफिनेशन की हम लोगों ने बात करी थी जो हमारी रिलेट कर रही थी मैग्नेटिक मटेरियल के। आज हम लोग क्लासीफाई करने वाले हैं कि हमारे जो मैग्नेटिक मटेरियल होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं और किस तरह के होते हैं। ठीक है, तो आप लोगों ने ऐसा केमिस्ट्री में भी पढ़ा है और आज हम लोग फिजिक्स के अंदर भी इसके ऊपर बात कर रहे हैं। ठीक है, अगर हम लोग मैग्नेटिक मटेरियल की बात करते हैं तो आप लोगों को पता है कि हम लोग इनको ब्रॉडली तीन कैटेगरी के अंदर डिवाइड करते हैं। ठीक है, पहला हमारा डायामैग्नेटिक, दूसरा हमारा पैरामैग्नेटिक और तीसरा हमारा फेरोमैग्नेटिक मटेरियल। ठीक है, तो मैं लिख रहा हूँ मैग्नेटिक मटेरियल। ठीक है, ये मैग्नेटिक मटेरियल को हम लोग ब्रॉडली तीन कैटेगरी के अंदर क्लासीफाई कर रहे हैं। ठीक है बच्चों, तो पहला हमारा हो गया डायामैग्नेटिक मटेरियल, दूसरा हमारा हो गया फेरोमैग्नेटिक मटेरियल, सॉरी पैरा लिख लेते हैं, para magnetic material, and third one हमारा हो गया फेरो मैग्नेटिक मटेरियल। ठीक है, ये हमारी तीन मेजर कैटेगरी है जिसके अंदर हम लोगों ने इनको कैटेगराइज करा है। ठीक है, डायमैग्नेटिक मटेरियल वो होते हैं कि जब किसी एक्सटर्नल फील्ड के अंदर इसको रखा तो इसके अंदर मैग्नेटिज्म इंड्यूस होता है, लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में हमने जो फील्ड अप्लाई करा उसके। बात समझे कि भाई इसके अंदर मैग्नेटिज्म होगा इंड्यूस, लेकिन वो मैग्नेटिज्म हमारा अपोजिट डायरेक्शन में होगा जिस तरफ हम लोगों ने फील्ड लगाया है उसके बिल्कुल अपोजिट। ठीक है ना, तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं डायमैग्नेटिक मटेरियल की। कह रहे हैं the magnetism induces feeble, uh, feeble और weak, the weak magnetism induces in the opposite direction of the applied magnetic field.
जो हमने फील्ड अप्लाई करा था उसके बिल्कुल अपोजिट इसके अंदर मैग्नेटिज्म इंड्यूस होता है, ठीक है, वीक या फीबल, ठीक है। यहाँ पर मैग्नेटिज्म इंड्यूस होगा तो लिखेंगे the feeble magnetism induces in the direction of the applied magnetic field. जिस डायरेक्शन में हमारा मैग्नेटिक फील्ड है उसी डायरेक्शन में हमारा इंड्यूसेस मैग्नेटिक फील्ड भी होगा, ठीक है। फेरोमैग्नेटिक मटेरियल की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिज्म इंड्यूस होता है। The strong magnetism induces in the direction of the applied magnetic field, यानी कि जिस डायरेक्शन में हम लोगों ने फील्ड अप्लाई करा था उसी डायरेक्शन के अंदर हम देखेंगे एक स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस होगा, ठीक है ना। तो हमने देखा कि जो डायामैग्नेटिक मटेरियल है, पैरामैग्नेटिक मटेरियल और फेरोमैग्नेटिक मटेरियल को हम लोगों ने एक्सटर्नल फील्ड के अंदर रखा। एक्सटर्नल फील्ड के अंदर रखने के बाद हम लोगों ने देखा कि जो डायामैग्नेटिक मटेरियल है इसमें मैग्नेटिज्म इंड्यूस होता है लेकिन अपोजिट डायरेक्शन के अंदर। इसमें मैग्नेटिज्म इंड्यूस होता है in the direction of field, इसमें भी इन द डायरेक्शन होता है लेकिन यहाँ पर स्ट्रॉन्ग होता है, यहाँ पर वीक होता है। क्लियर बच्चों, बात हम लोगों को समझ में आई। हम लोगों ने एक मोटा-मोटा कैटेगराइज करा, ठीक है, मैग्नेटिक मटेरियल का, ठीक है। अब इनके अंदर जो मैग्नेटिज्म इंड्यूस होता है वो कैसे होता है, हम उसके ऊपर अब चर्चा करते हैं, ठीक है ना। तो शुरुआत हम लोग डायामैग्नेटिक मटेरियल से करते हैं, ठीक है ना। Origin of diamagnetic material, origin of magnetism, origin of magnetism in diamagnetic material, ठीक है, इसके ऊपर हम लोग बात करते हैं, ठीक है। इस बात को समझने के लिए हम यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन ले लेते हैं और दो इलेक्ट्रॉन की जो स्पिन है एटम के अंदर वो अपोजिट डायरेक्शन के अंदर है, हम लोग ऐसा मानकर चल रहे हैं। और इनिशियली हम लोगों ने कोई भी फील्ड वहाँ पर अप्लाई नहीं करा है, ठीक है। तो मैं यहाँ दो इलेक्ट्रॉन अज्यूम करके चल रहा हूँ, ये हमारा पहला इलेक्ट्रॉन हो गया, ठीक है बच्चों। और मान लेते हैं कि ये ऐसे घूम रहा है, इसकी एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा है और ये we velocity से आ, इस तरफ जा रहा है। क्लियर है? तो इसका जो मैग्नेटिक मोमेंट हम लोगों को मिलेगा वो किधर मिलेगा? नीचे की तरफ मिलेगा। क्यों? क्योंकि करंट की डायरेक्शन इसके बिल्कुल अपोजिट होगी। तो अगर हम लोग राइट हैंड थंब रूल लगाएँगे तो मैग्नेटिक मोमेंट हम लोगों को कहाँ मिलेगा? नीचे की तरफ। ठीक है भाई, फंडा क्लियर है। एक और इलेक्ट्रॉन हम लोग कंसिडर करके चलते हैं, ठीक है ना। इसकी angular velocity omega opposite direction में है और मान के चलते कि हमारा इलेक्ट्रॉन इधर we velocity से मूव कर रहा है, लेकिन इसका जो मैग्नेटिक मोमेंट अगर हम देखेंगे वो ऊपर की तरफ मिलेगा, क्योंकि करंट की डायरेक्शन अब अपोजिट डायरेक्शन में होगी। और राइट हैंड थंब रूल लगाएँगे तो हम लोग देखेंगे कि यहाँ पर जो मैग्नेटिक मोमेंट है ऊपर की तरफ हम लोगों को मिल रहा है। ठीक है, अब एक इलेक्ट्रॉन का मैग्नेटिक मोमेंट हमारे पास नीचे की तरफ है, दूसरे का जो मैग्नेटिक मोमेंट है वो ऊपर की तरफ है। जो नेट मोमेंट है वो यहाँ पर क्या हो गया? जीरो। यानी कि अगर हम किसी डायामैग्नेटिक मटेरियल की बात करते हैं, इनिशियल लेवल के ऊपर उसके अंदर जो नेट मैग्नेटिज्म होता है या नेट मैग्नेटिक मोमेंट होता है वो ज़ीरो होता है। ठीक है ना। ऐसे कुछ मटेरियल की अगर हम बात करें तो पीबी हो गया, लेड कॉपर हो गया, ठीक है ना। तो ऐसे एक या दो हमने मटेरियल यहाँ पर मेंशन करे हैं, ठीक है ना। इनका जो इनिशियल मैग्नेटिक मोमेंट होता है वो ज़ीरो होता है। अब हम लोग क्या करते हैं कि इन दोनों इलेक्ट्रॉन को हम लोग एक्सटर्नल फील्ड के अंदर रख देते हैं, ठीक है ना। किसमें रख देते हैं? एक्सटर्नल फील्ड के अंदर हम लोग इनको रख देते हैं, ठीक है। मान के चलते हैं कि ये इलेक्ट्रॉन था, ठीक है, और ये एक्सटर्नल फील्ड हो गया जो नीचे की तरफ आ रहा है बच्चों, ठीक है। और ये इलेक्ट्रॉन था इसी पोजीशन पे मान ले, और ऐसे वो जा रहा था, ठीक है। अभी मैग्नेटिक मोमेंट और वेलोसिटी की बात नहीं कर रहे हैं इसके ऊपर, ठीक है। मैग्नेटिक फील्ड हर जगह पे है, बस एक एरो से शो करा है कि हर जगह पे यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड अवेलेबल है, ठीक है। अब यहाँ पर मान के चलते हैं कि इसकी डायरेक्शन इस तरफ है मोशन की और फील्ड हमारे पास नीचे की तरफ है। अगर यहाँ पर हम लोग फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल अप्लाई करते हैं ना, तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि इस इलेक्ट्रॉन के ऊपर जो फोर्स लग रहा है वो बाहर की तरफ लग रहा होगा, यानी कि ऐसा लग रहा है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। इस इलेक्ट्रॉन को इसके मोशन से या सर्कुलर मोशन से बाहर ले जाने की कोशिश करी जा रही है। जब ऐसी कोशिश होती है तो हम लोग देखते हैं कि इसकी जो स्पीड है, जो वेलोसिटी है, उसमें थोड़ा सा चेंज हो जाता है या हम कहें कम हो जाती है।
ठीक है ना, बात समझ में आई आप लोगों को? आप यहाँ पर फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल अप्लाई करके देखोगे तो आप लोगों को समझ में आएगा कि यहाँ पर फोर्स जो होगा वो बाहर की तरफ होगा, आप अप्लाई कर सकते हो। देखो करंट की डायरेक्शन इधर हो जाएगी क्योंकि इलेक्ट्रॉन की मोमेंट की डायरेक्शन हम लोगों ने ऊपर की तरफ मानी है। तो फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल अप्लाई करते तो ये बी हो गया नीचे की तरफ, करंट हमारा इस तरफ, तो फोर्स हमारा इस तरफ। थंब जो दे रहा है डायरेक्शन दे रहा है वो फोर्स की दे रहा है। क्लियर है बच्चों, बात आप लोगों को समझ में आई? ठीक है, इसी तरह जब इसके वेलोसिटी में हमें चेंज देखने को मिल रहा है तो इसके करंट में भी हमें चेंज देखने को मिलेगा। तो हमें पता चलेगा कि इसका जो नेट मैग्नेटिक मोमेंट है वो थोड़ा सा कम हो गया क्योंकि वेलोसिटी कम हो गई, ठीक है ना। तो ये हो गया m माइनस का डेल एम। लेकिन उसके अपोजिट हमारे पास एक मोमेंट, मतलब कि एक और इलेक्ट्रॉन था, उसके अंदर हम लोग देख रहे थे जो डायरेक्शन ऑफ मोशन है वो बिल्कुल अपोजिट था इलेक्ट्रॉन का, वो इधर मूव कर रहा था, ठीक है भाई। और हमारा जो फील्ड की डायरेक्शन थी वो अभी भी किधर थी, नीचे की तरफ ही है कि भाई अब हर एक इलेक्ट्रॉन के लिए फील्ड का डायरेक्शन तो बदलेगा नहीं। अब हम लोग देखेंगे कि यहाँ पर, यहाँ पर क्या होगा कि जो वेलोसिटी होगी इलेक्ट्रॉन की वो बढ़ जाएगी। क्यों बढ़ जाएगी? क्योंकि है ना अब डायरेक्शन इसका मोशन ऊपर की तरफ था तो बाहर की तरफ है, नीचे की तरफ है तो फोर्स अंदर की तरफ होगा। अगर फोर्स अंदर की तरफ है तो स्पीड बढ़ा देगा, स्पीड बढ़ा देगा तो करंट भी बढ़ गया, करंट बढ़ गया तो मैग्नेटिक मोमेंट भी बढ़ गया, ये m प्लस डेल एम हो गया, ठीक है। अगर यहाँ पे नेट मैग्नेटिक मोमेंट निकालते हो तो टू डेल एम आएगा दोनों का सम करने के बाद। भाई इसका तो नीचे की तरफ था, इसका ऊपर की तरफ था, सम करने के बाद नेट टू डेल एम आएगा और इसकी जो नेट डायरेक्शन होगी वो कहाँ होगी, ऊपर की तरफ होगी। और हमने जो फील्ड अप्लाई करा प्यारे बच्चों वो किधर है, नीचे की तरफ। यानी कि हम लोग देख रहे हैं कि अगर एक, अगर एक डायामैग्नेटिक मटेरियल हम लोगों ने किसी एक्सटर्नल फील्ड के अंदर रखा, सपोज करके चलो कि ये हमारा कोई डायामैग्नेटिक मटेरियल है और हमने किसी एक्सटर्नल फील्ड के अंदर रखा है, यहाँ पर मान लेते हैं ये हमारा नॉर्थ एक्सटर्नल और ये हमारा साउथ है, ठीक है। तो इसके अंदर जो मैग्नेटिज्म इंड्यूस होगा वो बिल्कुल अपोजिट होगा हमारे अप्लाइड फील्ड के। बात क्लियर हो रही है? यानी कि हम कहें कि इसके अंदर अगर फील्ड की डायरेक्शन इस तरफ है पूरी बना लेता हूँ। तो इसके अंदर जो मैग्नेटिज्म इंड्यूस होगा वो इस डायरेक्शन के अंदर होगा, यानी कि हमारे अप्लाइड फील्ड के अपोजिट ये काम करेगा, ठीक है ना। फंडा क्लियर हुआ। और ये फील्ड लाइन को जो एक्सटर्नल सोर्स की थी उनको अपने थ्रू पास होने नहीं देगा, यानी कि ये फील्ड लाइन ऐसे जाने की कोशिश करेंगी। फंडा क्लियर हुआ, समझ में आया? ठीक है, ठीक है भाई, आगे बढ़े। देखो, हमें डायामैग्नेटिक मटेरियल की मैग्नेटिज्म के बारे में हम लोगों को पता चला। हम बात करते हैं अब पैरामैग्नेटिक मटेरियल के बारे में, ठीक है। ठीक है बच्चों, बात करते हैं पैरामैग्नेटिक मटेरियल के ऊपर। देखो, अभी तक हम लोगों ने बात करी थी डायामैग्नेटिक मटेरियल के ऊपर, और हम लोगों ने कहा था कि भाई जब भी डायामैग्नेटिक मटेरियल की बात करते हैं तो दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है, और दोनों इलेक्ट्रॉन का जो स्पिन होता है वो अलग-अलग डायरेक्शन के अंदर होता है, या हम कहें अपोजिट डायरेक्शन के अंदर होता है। जब ऐसे मटेरियल को एक्सटर्नल फील्ड के अंदर रखते हैं तो हम लोग देखते हैं कि एक का जो नेट मैग्नेटिक मोमेंट है बढ़ जाता है और दूसरे का जो नेट मैग्नेटिक मोमेंट है वो कम हो जाता है, ठीक है। ओवरऑल जब मैग्नेटिक मोमेंट निकालते हैं तो हम लोगों को मैग्नेटिक मोमेंट मिलता तो है, लेकिन हमने जो फील्ड अप्लाई करा था उसके अपोजिट डायरेक्शन के अंदर हम लोगों को वो मिल रहा था, ठीक है। और हमें ये भी पता चल रहा था कि जो ये प्रॉपर्टी है डायमैग्नेटिक मटेरियल वाली वो चेंज नहीं होने वाली है, ठीक है ना, कोई भी फिजिकल कंडीशन लगा लें, ठीक है ना। इवन टेम्परेचर, टेम्परेचर यहाँ पर बहुत डोमिनेटिंग होता है हमारे मैग्नेटिक मटेरियल के केस में। तो टेम्परेचर अगर हम लोग चेंज भी करना चाह रहे हैं तब भी हम देखेंगे कि जो डायमैग्नेटिक मटेरियल है उसका जो प्रॉपर्टी है वो चेंज नहीं होता। ये चीज़ और आप लोग एक बारी मेंशन भी कर लेना कि जो diamagnetic property does not change over the temperature, it remains constant. यानी कि टेम्परेचर वाला कॉन्सेप्ट है वो आगे फेरोमैग्नेटिक में भी आएगा और पैरा के अंदर भी आ रहा है, उस दोनों के ऊपर हम लोग चर्चा करने वाले हैं।
ठीक है। अब कहता है कि जो पैरामैग्नेटिज्म है या पैरामैग्नेटिक जो मटेरियल है उसके अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड या मैग्नेटिज्म जो इंड्यूस होता है वो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन की वजह से या हम कहें इलेक्ट्रॉन की स्पिन की वजह से, नॉन कैंसिलेशन स्पिन यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट आता है। केमिस्ट्री में आप लोगों ने बखूबी इस चीज़ को समझा होगा, ठीक है ना। यहाँ पे जो पैरामैग्नेटिक मटेरियल की बात करता है, कह रहा है कि the magnetism in the paramagnetic material are due to the non pair of electron और the non cancellation spin of the electron, यानी कि नॉन कैंसिलेशन स्पिन या कहे नॉन पेयर इलेक्ट्रॉन, इन दोनों की वजह से हम लोगों को क्या मिलता है वहाँ पर, पैरामैग्नेटिक या पैरामैग्नेटिज्म हम लोगों को मिलता है, ठीक है ना। यानी कि यहाँ पर बहुत स्ट्रॉन्ग फील्ड नहीं होता, बहुत वीक फील्ड होता है। कहने का मतलब कि अगर हमारे पास कोई ऐसा मटेरियल है, ठीक है, अब उसके अंदर क्या थे कि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन थे। क्या थे बच्चों? अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन थे, और अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन का जो मूवमेंट है वो अलग-अलग डायरेक्शन के अंदर था, ठीक है ना। यानी कि ये हमारा एक पैरा मैग्नेटिक मटेरियल है, ठीक है। यहाँ पर कोई भी फील्ड अप्लाई नहीं करा, फील्ड की वैल्यू क्या है, जीरो है। लेकिन जैसे ही हम लोगों ने कोई फील्ड अप्लाई करा यहाँ पर, ठीक है, बी की वैल्यू हम लोग यहाँ नॉन जीरो रखते हैं और बी की डायरेक्शन हम लोग रख लेते हैं इस तरफ, ठीक है। फंडा क्लियर हुआ। तो हम लोग देखेंगे कि जो इलेक्ट्रॉन थे वो अलाइन करने की कोशिश करते हैं in the direction of field. मतलब कि मैं नहीं कहता कि सारे करेंगे, जस्ट एक रिप्रेजेंटेटिव मॉडल है। तो यहाँ पर हम कहेंगे कि जो इलेक्ट्रॉन है अलाइन, या हम कहें जो मैग्नेटिक मोमेंट है, सीधा सीधा मैग्नेटिक मोमेंट पे आते हैं, magnetic moment of the electron are tried to align in the direction of magnetic field, ठीक है। और यहाँ पर ये आप लोगों को जो नज़र आ रहा है ये क्या है, रैंडमली ओरिएंटेड मैग्नेटिक मोमेंट, यानी कि ये रैंडमली ओरिएंटेड मैग्नेटिक मोमेंट है। यहाँ पर हर एक एटम का जो मैग्नेटिक मोमेंट था वो रैंडमली ओरिएंटेड था, अलग-अलग डायरेक्शन के अंदर था, ठीक है ना। इस, इन सब की वजह से इनिशियली लेवल के ऊपर हम लोगों को कोई भी मैग्नेटिज्म नहीं मिल रहा था, लेकिन जब हम लोगों ने ऐसे मटेरियल को, जब हमने ऐसे मटेरियल को एक्सटर्नल फील्ड के अंदर रखा हम लोगों ने, तो हम लोगों ने देखा कि भाई उसके जो इलेक्ट्रॉन थे वो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन की तरफ अलाइन होने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है भाई। ऐसे कुछ मटेरियल जिसकी हम लोग बात कर सकते हैं तो वो है हमारा एल्यूमिनियम, हमारा सोडियम हो सकता है, या हम कहें हमारा ऑक्सीजन गैस के एटम हो सकते हैं। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल होंगे, मैंने उनमें से कुछ के यहाँ पर बात करी है, ठीक है ना भाई। फंडा क्लियर हुआ, बात आप लोगों को समझ में आई कि जो पैरामैग्नेटिक मटेरियल होते हैं, ठीक है ना, उसके जो इनिशियली हमारे जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो रैंडमली ओरिएंटेड होते हैं, या हम कहें उनका जो मैग्नेटिक मोमेंट है वो रैंडमली ओरिएंटेड होता है, ठीक है। जब उसको हम लोगों ने एक्सटर्नल फील्ड के अंदर रख दिया तो हम लोग देखेंगे कि भाई वो सारे के सारे मैग्नेटिक मोमेंट एक पर्टिकुलर डायरेक्शन की तरफ अलाइन होने की कोशिश करते हैं, ठीक है। बात ध्यान में रहेगी। और यहाँ पर एक चीज़ आप लोगों ने ध्यान में रखना है कि ये जो मैग्नेटिक मोमेंट है जो अलाइन हो रहे हैं, ये डिपेंड करता है कि हमारा जो मैग्नेटिक मटेरियल है उसका टेम्परेचर क्या है, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ कि जो पैरामैग्नेटिज्म है is affected by the temperature of the material, यानी कि जो मटेरियल है उसका जो टेम्परेचर होगा उससे वो अफेक्ट होगा। इस बात को एक साइंटिस्ट था क्यूरी, ठीक है ना, उन्होंने बात कही थी, ठीक है ना। तो हम बात कर रहे हैं अकॉर्डिंग टू द क्यूरी, कह रहे हैं कि जो मैग्नेटिज्म इंड्यूस हुआ, ठीक है ना, जो मैग्नेटिज्म इंड्यूस हुआ वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है हमारा जो मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई करा उसके, और इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है टेम्परेचर के, ठीक है। तो इसको कैसे लिखा उन्होंने, कह रहे हैं कि intensity of magnetization इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन हमारा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है मैग्नेटाइजिंग फील्ड के और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है टेम्परेचर के। अब टेम्परेचर को हम लोग टी से रिप्रेजेंट करते हैं, मैग्नेटाइजिंग फील्ड को एच से और इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन को कैपिटल एम से। यानी कि हम लोगों को मिला प्यारे बच्चों capital M directly proportional to H by T, या हम कहें कि M by H inversely proportional हो गया टेम्परेचर के। प्रोपोर्शनल का साइन हटाएँगे तो M by H is equal to C by T आ गया, और एम बाई एच आप लोगों को पढ़ा है ससेप्टिबिलिटी होती है is equal to C by T. यानी कि हम कह सकते हैं अब ससेप्टिबिलिटी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है टेम्परेचर के। ये बहुत बड़ी बात थी। कह रहा है कि ससेप्टिबिलिटी क्या बता रही थी कि कोई भी मैग्नेटिक मटेरियल कितना ईजिली, कितना ईजिली मैग्नेटाइज हो सकता है, ठीक है। लेकिन वो मैग्नेटिज्म या मैग्नेटाइज होने वाली प्रॉपर्टी किससे अफेक्ट हो रही थी? टेम्परेचर से। यानी कि अगर हम बात करें टेम्परेचर ज़्यादा तो ससेप्टिबिलिटी यहाँ पर कम हो गई, यानी कि not easily magnetise. फंडा क्लियर? अगर यहाँ बच्चों टेम्परेचर कम तो ससेप्टिबिलिटी बढ़ जाती है, ईजिली मैग्नेटाइज हो जाता है। फंडा क्लियर हुआ? समझ में आया आप लोगों को ये बात? ठीक है ना। तो इस बात को किसने एक्सप्लेनेशन दी थी? मैडम क्यूरी, या हम कहें एक क्यूरी करके साइंटिस्ट थी, उन्होंने इस बात को जस्टिफाई करा था। क्यूरी एक साइंटिस्ट, ठीक है ना, क्यूरी दो साइंटिस्ट थे भाई। फंडा क्लियर हुआ, समझ में आया? ठीक है। अगर आप लोग इस चीज़ के ऊपर ग्राफ भी बनाना चाहते हो तो ग्राफ बना सकते हो, ठीक है। अगर इन दोनों के बीच में अगर हम लोग ग्राफ बनाएँगे तो ग्राफ हम लोग कैसे मिलेगा? इधर हमारा टेम्परेचर हो गया बच्चों और इधर हमारा ससेप्टिबिलिटी हो गई, तो दोनों में इन्वर्स रिलेशन है, तो ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा। इसके अलावा एक ग्राफ और बनता है एम बाई एच और सॉरी एम और एच बाई टी के बीच में, इधर एच बाई टी और इधर हमारा इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन। कह रहा है इसका रेशियो और इसको के बीच में अगर हम लोग ग्राफ बनाते हैं, ठीक है ना, सी हमारा कांस्टेंट है, ठीक है ना, सी हमारा कांस्टेंट है, इस सी को हम लोग बोलते हैं क्यूरी कांस्टेंट, ठीक है, इसकी वैल्यू हमें नहीं पता, हम इसके ऊपर बात भी नहीं कर रहे, ठीक है, एक जनरल रिलेशन की बात कर रहे हैं। खैर इन दोनों के बीच में अगर हम लोग ग्राफ ड्रॉ करते हैं तो हम देखते हैं कि इन दोनों के बीच में इनिशियली जो ग्राफ मिलता है वो बिल्कुल स्ट्रेट मिलता है, लेकिन एच बाई टी की अगर वैल्यू बहुत ज़्यादा हो जाए तो हम लोग देखते हैं कि ये अब सैचुरेशन को अप्रोच करना शुरू कर देता है, ठीक है ना। ये ग्राफ कुछ ऐसा बनता है, ठीक है भाई, फंडा क्लियर है। यानी कि ये जो रिलेशन था, ये जो रीजन था, ये लीनियर रीजन है, ठीक है ना। इस रीजन को बोलते हैं क्यूरी रीजन, ठीक है। और ये जो लाइन आप लोगों को नजर आ रही है ऊपर की तरफ, यहाँ पर हम कहते हैं कि ये हमारा सैचुरेटेड रीजन है, यानी कि एच बाई टी की वैल्यू अगर हम लोग फिर बढ़ाते हैं तो हम लोग देख रहे हैं कि इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन के अंदर यहाँ पर कोई फ़र्क नहीं हो रहा है, यानी कि जैसे जैसे फील्ड बढ़ाते हैं वैसे वैसे मैग्नेटाइजेशन के अंदर कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता। क्यों? क्योंकि जैसे जैसे हम लोगों ने इंटेंसिटी बढ़ाई, जैसे जैसे हम लोग इंटेंसिटी बढ़ाते हैं, पहले ज़ीरो थी तो रैंडमली ओरिएंटेड थे, फिर जैसे जैसे इसका ग्राफ हम लोग बढ़ाते हैं, जैसे जैसे हम लोग फील्ड की वैल्यू बढ़ाते हैं या एच की वैल्यू हम लोग बढ़ाते हैं, तो हम लोग देखेंगे कि ये धीरे धीरे ओरिएंटेड होना शुरू हो जाता है एक पर्टिकुलर डायरेक्शन के अंदर। एक ऐसा फील्ड आएगा जिसके ऊपर ये सारे के सारे एक ही डायरेक्शन के अंदर हो जाएँगे, ठीक है ना। तब तक तो ये ग्राफ हमें कैसा मिलेगा, बिल्कुल स्ट्रेट मिलेगा। लेकिन अगर उसके बाद भी आप लोग इस फील्ड की वैल्यू को बढ़ाते हो तो अब हम लोगों को और ओरिएंटेशन देखने को नहीं मिलेगी कि जितने भी इलेक्ट्रॉन थे या जितना भी मैग्नेटिक मोमेंट था वो सारा का सारा एक डायरेक्शन के अंदर अलाइन हो चुका है, अब और ज़्यादा अलाइंड नहीं हो सकते। ठीक है भाई, बात आप लोगों को समझ में आई, फंडा क्लियर हुआ, ठीक है, आगे बढ़े, बहुत बढ़िया। बात करते हैं हम लोग अब फेरोमैग्नेटिक मटेरियल के बारे में, ठीक है, बात कर रहे हैं हम लोग फेरोमैग्नेटिक मटेरियल। देखो जो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल होते हैं वो स्ट्रॉन्ग मैग्नेट की कैटेगरी के अंदर आते हैं, ठीक है। और इनके अंदर क्या होता है कि जो इलेक्ट्रॉन होता है या हम कहें एक इंडिविजुअल एटम का जो मैग्नेटिक मोमेंट होता है वो बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है ना। कह रहे हैं कि जो इंडिविजुअल एटम है in ferromagnetic material the magnetic moment The magnetic moment of individual atom is strong, is too strong, ठीक है ना। So they can affected the nearby atoms also, यानी कि इतना स्ट्रॉन्ग होता है कि अपने नियर बाय एटम को भी वो क्या कर लेते हैं, अफेक्ट कर लेते हैं। और दे, अब क्या होगा कि बहुत सारे जो इलेक्ट्रॉन थे, जो सॉरी एटम थे, वो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन के अंदर, पर्टिकुलर डायरेक्शन के अंदर अलाइन हो जाते हैं, ठीक है ना। हेंस सीधा लिख दें, हेंस दे अलाइन या number of atom, hence number of atoms aligned in a particular direction, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन के अंदर वो प्यारे बच्चों अलाइन हो गए। क्लियर है। और उस ग्रुप ऑफ एटम को हम लोगों ने बोला डोमेन। क्या बोला इसको? डोमेन। ठीक है, मैं इस बात को दोबारा लिखता हूँ। Group of atom that having magnetic moment in a particular direction, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन के अंदर है तो उसको हम लोगों ने बोला डोमेन। तो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल को समझाने के लिए एक डोमेन थ्योरी दी गई। क्या दी गई? Domain theory. इस डोमेन थ्योरी के अंदर यही कहा गया कि हर एक एटम जो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल का है उसका जो मैग्नेटिज्म होता है या सॉरी मैग्नेटिक मोमेंट होता है वो बहुत स्ट्रॉन्ग होता है, इस वजह से अपने नियर बाय एटम को भी वो अफेक्ट करता है। तो वहाँ पर क्या होता है कि कुछ ग्रुप ऑफ एटम एक पर्टिकुलर डायरेक्शन के अंदर अलाइंड हो जाते हैं, ठीक है ना। इस ग्रुप ऑफ एटम को हम लोग बोलते हैं डोमेन, ठीक है। ऐसे बहुत सारे डोमेन बनते हैं किसी भी फेरोमैग्नेटिक मटेरियल के अंदर जो रैंडमली ओरिएंटेड होते हैं, ठीक है। और जो डोमेन साइज होता है, जो डोमेन साइज होता है वो अप टू वन एम एम तक हो सकता है या इससे ज़्यादा, मतलब कि approx, approx size of domain can be one M M. और इसके अंदर जो नंबर ऑफ एटम जो हम लोगों को मिलेंगे वो लगभग दस की पावर ग्यारह के आसपास हो सकते हैं, ठीक है भाई। अब इसका जो पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन हम लोग देखें फेरोमैग्नेटिक मटेरियल का, तो हम लोगों को कुछ ऐसा नज़र आएगा कि हम मान के चलें कि एक हमारे पास ये मैग्नेटिक मटेरियल है बच्चों, ठीक है, हमने एक डोमेन बना लिया, ठीक है, इस डोमेन के अंदर हम लोग देख रहे हैं कि बहुत, सॉरी, एक मटेरियल बना लिया, इसके अंदर हर एक जो सेक्शन आप लोगों को नज़र आ रहा है वो एक डोमेन है और ये डोमेन रैंडमली ओरिएंटेड है, ठीक है भाई, कोई भी पर्टिकुलर डायरेक्शन नहीं है इनकी, ठीक है ना, वो किसी भी डायरेक्शन के अंदर ओरिएंटेड हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कह सकते हैं फेरो मैग्नेटिक मटेरियल, ठीक है, रैंडमली ओरिएंटेड डोमेन, ठीक है, ये रैंडमली ओरिएंटेड डोमेन है, ठीक है। जैसे हम लोगों ने इसको एक्सटर्नल फील्ड के अंदर रखा, यहाँ पर जो बी का वैल्यू है वो ज़ीरो है, लेकिन जैसे ही हम लोग इसको एक्सटर्नल फील्ड के अंदर रखते हैं, ठीक है, जैसे ही हम लोग इसको एक्सटर्नल फील्ड के अंदर रखते हैं, तो इसको थोड़ा दोबारा बना लें डायग्राम को, ठीक है, कोशिश करेंगे बच्चों कि बिल्कुल वैसा ही बने। ठीक है भाई, पूरी कोशिश है हमारी, ठीक है, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हमारा बिल्कुल वैसे ही बन गया, ठीक है। जब एक्सटर्नल फील्ड की वैल्यू हम लोग ज़ीरो रखते हैं, मतलब कि नॉन ज़ीरो है, या हम कहें हमारा जो फील्ड है वो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन की तरफ है, तो हम लोग देखेंगे जो सारा का सारा डोमेन है वो एक ही डायरेक्शन के अंदर अलाइंड हो जाता है, ठीक है भाई। यानी कि यहाँ पर कहें कि जब हम लोगों ने छोटा सा ही फील्ड लगाया कि जैसे ही फील्ड सेटअप करा, ठीक है ना, when a magnetic field setup then the magnetic moment, या सीधा सीधा then the domain align in the direction of magnetic field. जो फील्ड हम लोगों ने अप्लाई करा था उसी डायरेक्शन के अंदर ये अलाइंड हो जाता है। ठीक है भाई, तो बात क्लियर हुई, समझ में आया हम लोगों को कि भाई जब एक फेरोमैग्नेटिक मटेरियल की हम लोग बात करते हैं तो उसके अंदर इंडिविजुअल एटम की बात ना करके हम लोग ग्रुप ऑफ एटम की बात करते हैं और वो ग्रुप ऑफ एटम हमारा कहलाता है डोमेन। ठीक है, डोमेन कहने की वजह यहाँ पर यह भी थी कि उनका जो नेट मैग्नेटिक मोमेंट है वो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन की तरफ होता है, लेकिन फिर भी उस फेरोमैग्नेटिक मटेरियल के अंदर सारा का सारा जो डोमेन होता है वो रैंडमली ओरिएंटेड होता है, नेट मैग्नेटिज्म उसका भी ज़ीरो होता है। लेकिन जैसे ही हम लोगों ने मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई करा, बहुत स्ट्रॉन्ग की बात नहीं कर रहे हैं, अगर वीक मैग्नेटिक फील्ड भी हम लोगों ने अप्लाई कर दिया तो हम लोग देखेंगे कि वहाँ पर सारे के सारे जो डोमेन थे वो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन के अंदर अलाइंड हो गए, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन के अंदर अलाइंड हो गए। ठीक है, ये बात आप लोगों को समझ में आई। ठीक है, अब यहाँ पर हम बात कर रहे हैं अगेन क्यूरी की। ठीक है, कह रहे हैं कि यहाँ पर जो प्रॉपर्टी है अलाइंड होने वाली, ये अफेक्ट होती है टेम्परेचर से। किससे अफेक्ट होती है? टेम्परेचर से अफेक्ट होती है। कैसे होती है इसके ऊपर हम लोग चर्चा करते हैं। कह रहे हैं अकॉर्डिंग टू क्यूरी, सीधा सीधा लिख देते हैं जो ससेप्टेबिलिटी है वो अब हमारी कहलाती है वन अपॉन में टी माइनस टी सी। पहले तो टेम्परेचर था सीधा, अब टी माइनस टी सी भी आ गया। यहाँ पर जो टी सी हम लोगों ने लिखा ये क्यूरी टेम्परेचर है बच्चों। कह रहे हैं कि अगर टेम्परेचर लेस देन रहता है टी सी के तो मटेरियल हमारा फेरोमैग्नेटिक रहेगा। अगर टी हमारा ग्रेटर हो जाएगा क्यूरी टेम्परेचर से तो होगा क्या कि जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा तो डोमेन है उसके जो भी एटम है वो भी रैंडमली ओरिएंटाइज ओरिएंटेड होने की कोशिश करेंगे। अब वो फेरोमैग्नेटिक की बजाय कैसा बन जाएगा, पैरामैग्नेटिक मटेरियल बन जाएगा। ठीक है भाई, फंडा क्लियर हुआ, समझ में आया आप लोगों को? ठीक है, यहाँ पर अब एक छोटा सा हम लोग कंपैरिजन करते हैं डायामैग्नेटिक, फेरोमैग्नेटिक और पैरामैग्नेटिक मटेरियल के बीच में। ठीक है, मैं यहाँ लिख रहा हूँ डायामैग्नेटिक मटेरियल, पैरामैग्नेटिक मटेरियल जिसके ऊपर क्वेश्चन आता है वही है, ठीक है ना, और फेरो मैग्नेटिक मटेरियल, ठीक है। फंडा क्लियर हुआ, बात समझ में आई? देखो आप लोगों ने एक चीज ध्यान में रखना है कि भाई इस मटेरियल के अंदर हम लोगों ने देखा था कि जो नेट मैग्नेटिज्म आया था ना वो अपोजिट डायरेक्शन में आया था हमारे अप्लाइड फील्ड के, ठीक है ना। यानी कि यहाँ पर जो ससेप्टिबिलिटी होती है वो कैसी होती है, नेगेटिव होती है, और इसके साथ साथ हम कहेंगे वो कांस्टेंट होती है, ठीक है ना। इसकी ससेप्टिबिलिटी हमारी पॉजिटिव होती है, ठीक है, इसकी ससेप्टिबिलिटी हमारी पॉजिटिव होती है। क्लियर है बच्चों, फंडा क्लियर हुआ? नेगेटिव है, पॉजिटिव है, पॉजिटिव है, ठीक है। कांस्टेंट मतलब कि कह सकते हैं कि यहाँ पर कांस्टेंट की वैल्यू जगह पे यहाँ पे यहाँ पे लिख लो कि इसकी वैल्यू स्मॉल होती है, स्मॉल वैल्यू। इसकी भी वैल्यू क्या होती है, स्मॉल वैल्यू होती है। इसकी वैल्यू लार्ज होती है, यानी कि थाउजेंड के आसपास होती है, उससे ज़्यादा होती है, ठीक है। पहली बात आप लोगों को समझ में आई कि जो डायमैग्नेटिक मटेरियल है उसकी जो ससेप्टिबिलिटी है वो नेगेटिव होती है, ठीक है ना। नेगेटिव, इसकी वैल्यू पॉजिटिव होती है और इसकी वैल्यू भी पॉजिटिव होती है, लेकिन बहुत बड़ी होती है, ठीक है ना। बहुत ज़्यादा नेगेटिव नहीं होती है भाई, ठीक है ना। एक चीज़ का ध्यान में रखना, इसकी जो वैल्यू नेगेटिव तो आती है लेकिन ये नेगेटिव आती है, ऐसे लिख लो आ, इस, इसको नेगेटिव लिखना है ना, ये ज़ीरो और माइनस वन, ज़ीरो से और माइनस वन के बीच में होती है। इसकी जो ससेप्टिबिलिटी आप लिख लेना ग्रेटर देन ज़ीरो होती है और लेस देन वन होती है, और इसकी ससेप्टिबिलिटी हमारे पास ग्रेटर देन थाउजेंड होती है, ठीक है, ऐसे भी लिख सकते हो, ठीक है। बात करते हैं हम लोग परमेबिलिटी की, यानी कि रिलेटिव परमेबिलिटी। आप लोग देखेंगे रिलेटिव परमेबिलिटी का जो फॉर्मूला था म्यू आर, वो वन प्लस में एक्सएम आया था। Mu R is equal to one plus में एक्सएम, यानी कि susceptibility, mu R is equal to one plus में एक्सएम। ये नेगेटिव है तो mu R less than one आएगा। भाई हमने बोला ना कि इसकी वैल्यू थोड़ी सी कम होती है, ज़ीरो से और माइनस एक के बीच में होती है, तो माइनस एक के आसपास की वैल्यू रखेंगे तो ये वैल्यू लेस देन वन हो गई। ये थोड़ी सी पॉजिटिव होती है, एक से छोटी और ज़ीरो से बड़ी होती है, तो म्यू आर की वैल्यू ग्रेटर देन वन हो गई। ये थाउजेंड बोला, थाउजेंड में एक जोड़ दिया तो म्यू आर हम कह सकते हैं ग्रेटर देन होता है थाउजेंड से। क्लियर है, फंडा समझ में आया? हमने बोला था कि जो डायमैग्नेटिक मटेरियल होता है वो टेम्परेचर से अफेक्ट नहीं होता, यानी कि diamagnetic material या diamagnetism does not affected by the temperature, affected by the temperature, affected by the temperature. Funda clear है? यानी कि यहाँ पर हम बात करते हैं टेम्परेचर और ससेप्टिबिलिटी के बीच में, तो इसका जो वैल्यू आता है वो नेगेटिव आता है लेकिन कांस्टेंट रहता है। ठीक है बच्चों, यानी कि नेगेटिव ससेप्टिबिलिटी। इसकी बात करते हैं तो हम लोग देख रहे थे टी और ससेप्टिबिलिटी में रिलेशन निकाल रहे थे, तो हमने देखा था रिलेशन हमारा इन्वर्स आ रहा था। यहाँ पर भी अगर हम लोग टी माइनस टी सी और ससेप्टिबिलिटी में रिलेशन निकालेंगे, सीधा सीधा कह सकते हैं टेम्परेचर, ठीक है, कोई कंफ्यूजन नहीं है, तो हम लोग देखेंगे कि ये रिलेशन भी हमारा इन्वर्स ही होगा। ठीक है बच्चों, फंडा क्लियर हुआ, समझ में आया, कर सकते हैं। तो ये कुछ प्रॉपर्टीज थी जिनके ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारा कंपैरिजन दे रखा है हमारा डायामैग्नेटिक मटेरियल में, पैरामैग्नेटिक मटेरियल में और फेरोमैग्नेटिक मटेरियल के अंदर। तो आप लोग एक बार इन क्वेश्चंस को देखिएगा, करिएगा, फिर भी कोई क्वेरी कोई डाउट रह जाता है तो आप लोग मुझसे पूछिएगा। ठीक है भाई, तब तक के लिए शुक्रिया, thank you.